Dosto Lava Agni 2 5G, Lava ने क्या फ़ोन लॉन्च किया इतने कम प्राइस रेट में, जो फीचर जो ऑफर किए जा रहे हैं वो बहुत ज़्यादा कमाल के हैं। और यहाँ पे अगर Samsung S20 FE 5G की बात करें तो ये फ़ोन को लॉन्च पे टाइम हो गया है, लेकिन इसके लिए मैं एक लाइन कहना चाहूँगा, ये फ़ोन एक एवरग्रीन फ़ोन है, सदाबहार फ़ोन है। काफ़ी टाइम हो गया, लेकिन सैमसंग कभी कभी काम ऐसे कर देता है कि उसके फ़ोन इतने तगड़े लॉन्च होते हैं कि वो काफ़ी साल हो जाते हैं, लेकिन फिर भी वो फ़ोन बिकते रहते हैं। और मैं आपकी नॉलेज के लिए आपको बता देना चाहता हूँ कि मेरे पास Samsung Galaxy S21 FE 5G भी है और S20 FE और S21 FE में ज़्यादा फ़र्क नहीं था। हालांकि चीज़ें कुछ अलग हैं, अपग्रेड है S21 FE, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूंगा कि आपको S20 FE लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। तो हम लोग यहाँ पे वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं इसके डिस्प्ले से। तो आपको यहाँ पे लावा में 6.78 इंचेस का डिस्प्ले मिल जाता है, तो वहाँ पे फ़ोन आपको थोड़ा सा बड़ा फील होगा, लेकिन जब आप, आप लोग यहाँ पे गेम खेलेंगे, वीडियोज़ वॉच करेंगे तो काफ़ी मज़ा आएगा। Samsung S20 FE मतलब कह लीजिए या तो S21 FE थोड़े से छोटे साइज़ के डिस्प्ले है, तो वहाँ पे इन हैंड फील अच्छा आपको देखने को मिल जाएगा। दोनों ही में आपको फुल एच डी प्लस एक एमोलेड वाले पैनल देखने को मिल जाते हैं। वहाँ पे आपको कलर्स और जो व्यूइंग एंगल एक्सपीरियंस है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया देखने को मिलेगा। S21 FE में मैंने कंटेंट वॉच किया तो वहाँ पे कलर्स और व्यूइंग एंगल एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा कमाल का है। बाकी जो स्क्रीन रिफ्रेश रेट है आपको दोनों ही में यहाँ पे 120 हर्ट्ज का देखने को मिल जाता है। स्मूथनेस आपको काफ़ी सही मिल जाएगी। S21 FE में भी आपको 120 हर्ट्ज का ही डिस्प्ले मिलता है, तो वहाँ पे एकदम मक्खन काम करता है, कोई भी दिक्कत नहीं आती है। ब्राइटनेस आपको S21 FE में काफ़ी बेटर मिल जाती है, जो कि 1200 निट्स की है। लेकिन अगर लावा की बात की जाए तो वहाँ पे आपको 950 निट्स की मिलती है और Samsung S20 FE में आपको और भी ज़्यादा कम मिलती है, जो कि 800 निट्स की है। तो डेफिनेटली 1200 निट्स बहुत ज़्यादा बेटर होता है और यहाँ पे भी आपका एक्सपीरियंस अच्छा रहेगा लावा और S20 FE में, वहाँ पे आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी धूप में। बाकी आपको दोनों में HDR 10 plus का सपोर्ट मिल जाता है, लेकिन जो 10 बिट वाला पैनल है वो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे लावा नहीं खाली प्रोवाइड किया है। ये आपको Samsung S20 FE कह लीजिए या तो S21 FE कह लीजिए, वहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलता है। प्लस यहाँ पे लावा में आपको एक और प्रीमियम फीचर्स मिल जाता है, वो इसका कर्व्ड पैनल। अगेन ये आपको सैमसंग में देखने को नहीं मिलेगा दोनों ही फोन्स में, लेकिन लावा में आपको कर्व्ड डिस्प्ले मिल जाता है। इसका कोई यूज नहीं होता, लेकिन फोन का लुक एंड डिजाइन काफी ज्यादा कमाल का हो जाता है। तो फिर अगर मैं आपको सीधा सीधा बताऊं तो फिर आप लोग लावा की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि वहां पे बड़ा डिस्प्ले, कर्व्ड पैनल है, 10 बिट वाला पैनल है, तो फिर आपको क्वालिटी डेफिनेटली बेटर देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पे बात की जाए इसमें चिपसेट की, तो आपको लावा में यहाँ पे मीडियाटेक डायमेंसिटी 7050 मिल जाती है, जो कि 6 nm पे है, जिसके एंटुतु स्कोर आपको पाँच लाख के ऊपर मिल जाएंगे। तो प्राइस के हिसाब से आपको इसमें परफॉर्मेंस अच्छी मिलती है। लेकिन अगर Samsung S20 FE 5G की बात की जाए तो यहाँ पे एकदम किलर चिपसेट आपको देखने को मिलती है, जो कि है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 865, जो कि 7 nm पे है, जिसके एंटुतु स्कोर आपको 6 लाख से ऊपर देखने को मिल जाएंगे। पहली बात तो ये क्वालकॉम वाली चिपसेट है तो थोड़ी सी महंगी होती है और परफॉर्मेंस वाली चिपसेट एकदम कंसिस्टेंट निकाल के देगी, तो बढ़िया परफॉर्मेंस आपको इसमें देखने को मिल जाएगी। S21 FE को मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि वहाँ पे सैमसंग के एक्सिनॉस है और वहाँ पे कुछ यूनिट में हीटिंग इशू भी हो रहा है, बैटरी ड्रेन बहुत तेजी से हो रहा है, तो वहाँ पे वो उस मामले में इतना अच्छा नहीं है। लेकिन यहाँ पे S20 FE winner है। इसके बाद यहाँ पे अगर सॉफ्टवेयर की बात की जाए तो नो डाउट कि यहाँ पे लावा का जो सॉफ्टवेयर है बहुत ज़्यादा कमाल का स्टॉक एंड्रॉइड है, एंड्रॉइड थर्टीन पे बेस्ड है, एंड्रॉइड फिफ्टीन तक की जाएगा, चूँकि दो साल के अपडेट्स मिल जाएंगे, तीन साल तक की सिक्योरिटी अपडेट्स मिल जाएंगे। सैमसंग एस ट्वेंटी एफ की बात कीजिए तो ये फ़ोन को लॉन्च में टाइम हो गया, लगभग दो साल तो हो ही गए हैं। तो वहाँ पे ये फ़ोन एंड्रॉइड इलेवन पे लॉन्च हुआ था, लेकिन यहाँ पे सैमसंग ने ये प्रॉमिस किया था कि तीन साल तक के अपडेट्स मिल जाएंगे, तो ये फ़ोन मैक्सिमम यहाँ पे एंड्रॉइड फोर्टीन तक की जा पाएगा, इससे ऊपर नहीं जा पाएगा। लेकिन अगर यहाँ पे S twenty one F E की बात की जाए जो कि मेरे पास है, ये फ़ोन में चार साल तक की अपडेट्स आने हैं, तो ये एंड्रॉइड ट्वेल्व पे लॉन्च हुआ था तो ये एंड्रॉइड सिक्सटीन तक ही जाएगा। तो सबसे ज़्यादा बेटर तो यहाँ पे एस ट्वेंटी वन एफ ई निकल जाता है। और फिर देखा जाए तो लावा लावा वाला फ़ोन है वो निकलता है, इसके बाद यहाँ पे सैमसंग एस ट्वेंटी काफ़ी पीछे रह जाता है इसमें। लेकिन यहाँ पे अगर एक्सपीरियंस की बात की जाए तो स्टॉक एंड्रॉइड थोड़ा सा बोरिंग सा सॉफ्टवेयर होता है, वहाँ पे कस्टमाइजेशन वाले ऑप्शंस उतने ज़्यादा आपको देखने को नहीं मिलते हैं। लेकिन अगर सैमसंग के कस्टम यूआई की बात की जाए जो कि वन यूआई है, ये सॉफ्टवेयर बहुत ही ज़्यादा कमाल का एक सिक्योर एक्सपीरियंस आपको प्रोवाइड करता है, क्योंकि यहाँ पे आपको एक नॉक सिक्योरिटी देखने को मिल जाती है जो कि हार्डवेयर लेवल की। ये जो आप लोग यहाँ पे सिक्योर फोल्डर आप लोग इसमें देख पा रहे हैं, इसका मतलब कि आपको नॉक सिक्योरिटी हार्डवेयर लेवल की मिलती है। बाकी आपको एज पैनल और जो यहाँ पे सैमसंग डेक्स, ये सभी फीचर्स आपको जो प्रीमियम फीचर्स हैं वो आपको इस वाले फ़ोन में देखने को मिल जाएंगे। तो सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस के लिए आप लोग सैमसंग की तरफ जाइए, अपडेट्स के लिए एस ट्वेंटी वन एफ ई काफ़ी ज़्यादा बेटर है, फिर उसके बाद लावा आ जाता है, फिर उसके बाद एस ट्वेंटी एफ ई। और यहाँ पे बात की जाए इसमें बैटरी बैकअप चार्जिंग की, तो लावा में आपको बैटरी का साइज अच्छा मिल जाता है, four thousand seven hundred M H की बैटरी मिलती है। इसके बाद सिक्सटी सिक्स वाट का सुपर फास्ट चार्जर आपको इसमें इन the box में मिल जाता है। बैटरी और चार्जिंग के लिए मैं आपको यहाँ पे लावा का ही फ़ोन रिकमेंड करूंगा। बाकी सैमसंग एस ट्वेंटी एफ ई की बात की जाए तो यहाँ पे आपको पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी मिलती है, लेकिन चार्जर सिर्फ सिर्फ पंद्रह वाट का ही इन the box में मिलता है। लेकिन यहाँ पे कुछ प्रीमियम फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं, चाहे तो एस ट्वेंटी एफ ई कह लीजिए या तो एस ट्वेंटी वन एफ ई कह लीजिए, वहाँ पे आपको जो वायरलेस चार्जिंग हो गया, रिवर्स वायरलेस चार्जिंग हो गया, ये फीचर्स आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। वो चीज़ आपको लावा में देखने को नहीं मिलती है। बाकी अगर नॉर्मल बैटरी बैकअप चार्जिंग की बात की जाए तो फिर आप लोग लावा की तरफ जाइए। इसमें जो एस ट्वेंटी वन एफ ई जो कि मेरे पास है उसको तो बिल्कुल ही आप लोग इग्नोर कर दीजिए, छोड़ दीजिए उसको, क्योंकि वाला फ़ोन दिन में दो बार चार्ज करना पड़ता है मुझे, भले चाहे नॉर्मल यूज़ हो आपका, तो उसका बैटरी बैकअप इतना अच्छा नहीं है। तो फिर आप लोग नॉर्मल बैटरी बैकअप के लिए आप लोग लावा की तरफ जाइए। और अगर आपको कुछ प्रीमियम फीचर्स एंजॉय करना हो तो फिर एस ट्वेंटी एफ ई इसके लिए यहाँ पे काफ़ी सही रहने वाला है। और यहाँ पे बात की जाए इसमें कैमरास की, तो लावा का कैमरा का सेटअप काफ़ी ज़्यादा कमाल का है। जिस प्राइस पॉइंट पे आया है वहाँ पे अच्छा कैमरे का सेटअप मिल जाता है। फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिल जाता है, आठ मेगापिक्सल का आपको एक अल्ट्रा वाइड कैमरा भी देखने को मिल जाएगा, जो कि ब्रांड बिल्कुल प्रोवाइड नहीं कर रही है इस वाले प्राइस पॉइंट पे। अगर सैमसंग एस ट्वेंटी एफ ई कह लीजिए या तो एस ट्वेंटी वन एफ ई कह लीजिए, दोनों में जो सेटअप है कैमरे का वो बिल्कुल सेम टू सेम है। ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व मेगापिक्सल का आपको मेन और अल्ट्रा वाइड कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें मेन कैमरे में आपको ओ I S का सपोर्ट मिल जाता है। एकदम आपको प्रीमियम कैटेगरी वाले कैमराज देखने को मिल जाते हैं। आठ मेगापिक्सल का आपको इसमें टेलीफोटो लेंस मिल जाता है। अगेन ये भी आता है ओ I S के साथ में, जिसमें आप लोग थर्टी एस तक की मैक्सिमम जूमिंग कर सकते हैं। और वीडियो शूट आप लोग दोनों ही फोन से यहाँ पे फोर के तक ही निकाल पाएंगे। सेल्फी की बात की जाए तो आपको लावा में सोलह मेगापिक्सल की मिलती है और सैमसंग एस ट्वेंटी एफ ई या तो एस ट्वेंटी वन एफ ई में दोनों में आपको यहाँ पे बत्तीस मेगापिक्सल की ही सेल्फी मिलेगी। लेकिन वीडियो शूट करने का ऑप्शन जो है लावा में आपको सिर्फ सिर्फ फुल एच डी तक की मिलता है, लेकिन सैमसंग में आपको यहाँ पे फोर के तक की देखने मिल जाएगा दोनों ही फोन्स में। तो फाइनली मैं आपको यहाँ पे कुछ रिजल्ट आपको शो कर देता हूँ सैमसंग एस ट्वेंटी वन एफ ई के, क्योंकि यहाँ पे कैमराज लगभग सेम है, लेकिन यहाँ पे जो ऑप्टिमाइजेशन की बात की जाए तो वो उसमें एस ट्वेंटी वन एफ ई जो कि मेरे पास है वो सबसे आगे निकल जाता है, और वो एस ट्वेंटी जो S twenty F E है उससे भी थोड़ा सा बेटर है। तो वहाँ पे आपको जो डायनेमिक रेंज मिलती है, शार्पनेस देखने को मिल जाएगी, डिटेल्स, और जो यहाँ पे जो ओवरऑल जो यहाँ पे पिक्चर की क्वालिटी जो निकल के आती है, जो फोटोज़ की जो क्वालिटी निकल के आती है, काफ़ी ज़्यादा कमाल की, इंडोर आउटडोर सभी में काफ़ी कमाल का है। अल्ट्रा वाइड कैमरा बारह मेगापिक्सल का है, तो वहाँ पे ऐसा नहीं लगेगा कि आपको जो फोटोज़ हैं थोड़ी सी डाउन क्वालिटी वाली मिल रही है। डिटेल्स, शार्पनेस सभी कुछ आपको काफ़ी ज़्यादा कमाल का मिल जाता है। आप लोग यहाँ पे मेन कैमरा और अल्ट्रा वाइड कैमरे में जल्दी यहाँ पे फ़र्क जो है वो पहचान नहीं पाएंगे, इतना बढ़िया सैमसंग का यहाँ पे कैमरा परफॉर्म कर रहा है। बाकी टेलीफोटो लेंस भी इसका काफ़ी ज़्यादा कमाल का है। सेल्फी की बात की जाए, हालांकि इसकी सेल्फी काफ़ी ज़्यादा कमाल की है, लेकिन ये बैक कैमरे की तरह उतनी फ्लैगशिप नहीं है, क्योंकि मेरे पास आईफोन थर्टीन प्रो भी है, वहाँ पे मैंने देखा था कि सेल्फी और बैक कैमरे में ज़्यादा फर्क नहीं था, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा फर्क है। हालांकि सेल्फीज की अच्छी है, डायनेमिक रेंज और जो एज डिटेक्शन है काफ़ी बढ़िया मिल जाता है, पिक्चर क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। आपको प्राइस पॉइंट के हिसाब से बिल्कुल भी आपको जो आ, कह सकते हैं कि ख़राब फील नहीं होगा कि हाँ मतलब जिस प्राइस पॉइंट पे फ़ोन लॉन्च मतलब आपको मिल रहा है, लॉन्च तो काफ़ी महंगा हुआ था, तो उस हिसाब से आपको कैमरे की परफॉर्मेंस अच्छी मिल जाएगी, सेल्फी की भी और बैक कैमरे की भी। तो फाइनली बात आती है कि कैमरे के लिए कौन सा फ़ोन लिया जाए। देखिए लावा वाला फ़ोन अपने प्राइस पॉइंट पे ठीक है, लेकिन अब अगर यहाँ पे Samsung S twenty F E और यहाँ पे S twenty one F E की बात की जाए तो इसमें definitely S twenty one F E थोड़ा सा बेटर है, क्योंकि वो आ, बाद में फ़ोन लॉन्च हुआ था, उसमें ऑप्टिमाइजेशन आपको और भी ज़्यादा बेटर देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे बात की जाए इसमें सिक्योरिटी की, तो आपको दोनों में फेस अनलॉक ऑप्शन मिल जाता है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाएगा और वो काफ़ी सही काम करता है। मैंने S twenty one F E में मैंने यहाँ पे टेस्ट किया था, एस ट्वेंटी एफ ई का भी काफ़ी सही काम करता है। और यहाँ पे बात की जाए कुछ और इंपॉर्टेंट फीचर्स की, तो आपको three point five M M audio jack का सपोर्ट अनफॉर्चुनेटली देखने को नहीं मिलेगा। बाकी फाइव जी के बैंड्स आपको सभी फोन्स में अच्छे देखने को मिल जाते हैं। बाकी अगर यहाँ पे स्टीरियो स्पीकर्स की बात की जाए, यानी कि दो स्पीकर की बात की जाए, तो वो आपको लावा में देखने को नहीं मिलेगा, एक ही स्पीकर देखने को मिलता है। लेकिन सैमसंग एस ट्वेंटी एफ ई और तो एस ट्वेंटी वन एफ ई में आपको दो स्पीकर का सपोर्ट मिल जाता है, I P sixty eight की रेटिंग मिल जाती है, तो वहाँ पे वो फोन कंप्लीट वाटरप्रूफ भी बन जाता है, एन एफ सी का सपोर्ट मिल जाता है। तो ये सब प्रीमियम फीचर्स आपको लावा में देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन सैमसंग वाले फोन्स में आपको दोनों ही फोन्स में देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे एक और लावा ने काफ़ी बढ़िया काम किया जो कि सैमसंग में आपको देखने को नहीं मिलेगा। इसमें आपको एक साल की रिप्लेसमेंट गारंटी मिल जाती है, मतलब आपने लावा वाला फ़ोन लिया एक साल के अंदर अंदर अगर इसमें कोई भी हार्डवेयर रिलेटेड कोई भी इशू आता है तो फिर ये फ़ोन बनेगा नहीं, डायरेक्ट रिप्लेस हो जाएगा, एक नया फ़ोन आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे बात की जाए इसमें बिल्ड क्वालिटी की, तो वो सैमसंग की बेकार है दोनों में ही, भले एस ट्वेंटी एफ ई कह लीजिए तो S twenty one F E कह लीजिए, दोनों में आपको प्लास्टिक का बैग मिलता है। हालांकि फ्रेम्स आपको मेटल के देखने को मिल जाएंगे, लेकिन लावा में आपको यहाँ पे ग्लास बिल्ड क्वालिटी मिल जाती है। और यहाँ पे बात की जाए इसमें वेरिएंट और रेट की, तो यहाँ पे सभी फ़ोन्स में आपको आठ जी बी रैम वाला ही वेरिएंट देखने को मिलता है, तो ये काम काफ़ी अच्छा किया गया है। लेकिन रैम और रोम की बात की जाए तो आपको यहाँ पे सैमसंग में काफ़ी बेटर देखने को मिल जाती है दोनों ही फ़ोन्स में, एस ट्वेंटी एफ ई या तो S twenty one F E में, दोनों में आपको काफ़ी बढ़िया रैम और रोम आपको देखने को मिल जाएगी। तो वहाँ पे ऐप ओपन क्लोज काफ़ी ज़्यादा फास्ट होगा। तो फाइनली बात आती है मेरे पॉइंट ऑफ व्यू की कि आपको कौन सा फ़ोन बाय करना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए लावा वाला फ़ोन अपने फ़ोन पे जस्टिफाई कर रहा है, जैसे कि आपको इसमें डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया मिल जाती है, कर्व डिस्प्ले काफ़ी बड़ा है और H D R ten plus का सपोर्ट मिल जाता है और यहाँ पे टेन बिट वाला पैनल देखने को मिल जाता है। बाकी इसका सॉफ्टवेयर में जो अपडेट्स हैं वो आपको थोड़े से बेटर देखने को मिल जाएंगे एस ट्वेंटी एफ ई से। यहाँ पे नॉर्मल बैटरी बैकअप और चार्जिंग से मतलब है तो फिर डेफिनेटली लावा इसमें बेस्ट है।
इसके बाद जो यहाँ पे 5G के बैंड्स हो गए, एक साल की रिप्लेसमेंट गारंटी हो गई, बिल्ड क्वालिटी, सभी फीचर्स आपको इसमें बढ़िया देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे जो S20 FE है इसमें भी आपको अच्छे फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि आपको इसमें जो चिपसेट है क्वालकॉम वाली मिल जाएगी, काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस मिल जाएगी। सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस डेफिनेटली यहाँ पे वन UI का अच्छा ही होता है। और यहाँ पे जो चार्जिंग रिलेटेड कुछ प्रीमियम फीचर्स हैं, जैसे वाले चार्जिंग, रिवर्स वाले चार्जिंग, ये भी आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। बाकी यहाँ पे जो कैमराज हैं वो तो इसके हैं ही काफ़ी ज़्यादा कमाल के। लेकिन अब यहाँ पे फाइनली बात आती है कि सैमसंग S20 FE लिया जाए या तो S21 FE, तो यहाँ पे इसका जो जवाब है देखिए सिंपल सा है। आप लोग देखिए डिस्प्ले के लिए आप लोग S21 FE को चूज़ कर सकते हैं और परफॉर्मेंस भी आपको S21 FE में थोड़ी सी बेटर देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पे जो कैमरास की क्वालिटी वो भी आपको थोड़ी सी बेटर देखने को मिल जाएगी और लुक एंड डिज़ाइन में थोड़ा सा लेटेस्ट लगता है फ़ोन। लेकिन अगर यहाँ पे S20 FE की बात की जाए तो यहाँ पे इसकी जो चिपसेट है थोड़ी सी कम पावरफुल जरूर है, लेकिन मतलब कुछ यूनिट में S21 FE में हीटिंग इशू प्रॉब्लम आ रही थी, पर यहाँ पे आपको वो प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी, काफ़ी बढ़िया और कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी। प्लस यहाँ पे जो बैटरी बैकअप है वो S21 FE का इतना ज़्यादा बढ़िया नहीं है, वहाँ पे आपको दिन में दो बार फ़ोन चार्ज करना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पे आपको एक दिन तक की आराम से बैटरी का बैकअप आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद आपको इसमें मतलब एक कम वाट का चार्जर ही सही, लेकिन 15 वाट का चार्जर आपको इसमें इन the box में देखने को मिल जाता है। तो ये भी आपको इसमें कुछ बढ़िया फीचर इसमें देखने को मिल रहे हैं। तो I hope कि आपके सभी डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। तो दोस्तों आप वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगर आप लोग मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, टाटा बाय बाय।